हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम एक ऐसे बेहतरीन स्टॉक को कवर कर रहे हैं जो आपको एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस आगे करके दे सकता है। क्यों करके दे सकता है, क्या ऐसे रीज़न देखने को मिल रहे हैं, ये सब चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और सबसे पहले बाजार को देखते हैं। बाजार ने दोस्तों हाई लगा दिया है अठारह हज़ार एक का, ठीक है। अगर आज की क्लोजिंग इस लेवल के ऊपर हो जाती है तो हमारे लिए ये सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट रहेगा और हमारे पोर्टफोलियो के सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट रहेगा। और बाजार के रिलेटेड आगे जो भी अपडेट आएगा हम जरूर आप लोगों को कवर करेंगे। तो आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप चलते हैं और सबसे पहले हम स्टॉक का परफॉर्मेंस देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है ना वो है पाँच सौ पचास रुपये। लगभग ढाई परसेंट की तेज़ी के साथ, ढाई परसेंट की तेज़ी के साथ स्टॉक दोस्तों काफ़ी शानदार तरीके से ट्रेड करा है। प्रीवियस क्लोज था पाँच सौ सैंतीस रुपये के आसपास, ओपन होता है पाँच सौ पचहत्तर, हाई लगाता है पाँच सौ पचहत्तर और लो लगाता है पाँच सौ सैंतीस रुपये दस पैसे, ठीक है। ये देखने को मिल रहा है। और देखिए, ये एक माइक्रो कैप कंपनी है, मात्र 700 करोड़ का share hold, sorry market cap है मात्र, लेकिन पी ई अर्निंग रेशियो देखिए कितना शानदार है। उसके साथ ही इसका बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो भी देख सकते हैं, देखिए काफ़ी बड़ा दिख रहा है। उसके साथ ही अभी अगर हम देखें तो स्टॉक पाँच दिन में काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है, दस परसेंट के आसपास। एक महीने की मैं बात करता हूँ, एक महीने में स्टॉक शायद अपने बावन बिक के हाई से गिरा हुआ है। छः महीने की मैं बात करता हूँ, छः महीने में सोलह परसेंट की गिरावट दिख रही है। एक साल की अगर मैं बात करता हूँ, एक साल में भी वही परफॉर्मेंस। ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूँ तो ये कंपनी मार्केट में 25 नवंबर को आई है, ज़्यादा समय अभी इसको नहीं हुआ है, ठीक है। मतलब दोस्तों आ, बहुत सारी कंपनी देखिए लिस्ट होती है, ऊपर भागती है फिर नीचे आ जाती है, फिर कुछ दिन समय बिताती है फिर ऊपर जाती है। तो इस कंपनी के साथ भी कुछ हमें ऐसा ही परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों ये जो कंपनी है ये काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिल रही है। अब इसका दोस्तों फंडामेंटल कंडीशन हम देखते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ इक्कीस दशमलव नौ परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी उनतीस परसेंट के आसपास है, बहुत बढ़िया। फेस वैल्यू दस रुपये का है। उसके साथ ही अभी डीएमए टेस्टिंग की अगर मैं बात करता हूं तो स्टॉक ने 50 डीएमए का लेवल अभी तोड़ दिया है और 500 तक अगर आ जाता है स्टॉक तो 200 डीएमए के लेवल को सपोर्ट लेगा। लास्ट पाँच साल का सीएजीआर का ग्रोथ अगर मैं आपको दिखाऊं इसका तो उनचास परसेंट से ज़्यादा है, 49 परसेंट से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया बात हमें ये देखने को मिल रही है। इसके साथ ही दोस्तों इसका हाफ ईयरली परफॉर्मेंस देखने को हमें मिल रहा है। अगर मैं बात करता हूँ सितंबर क्यू की, सितंबर क्यू में कंपनी ने 218 करोड़ की सेल्स की थी, जो मार्च क्यू के कंपैरिजन में काफ़ी बढ़िया देखने को मिली। नेट प्रॉफिट भी अगर देखें तो 13 करोड़ का था, ठीक है, अभी तक का सबसे ज़्यादा प्रॉफिट। जैसे कंपनी धीरे धीरे करके जो ग्रो कर रही है ना, वो यहाँ पर हमें परफॉर्मेंस दिख रहा है। सालाना तौर का परफॉर्मेंस देखिए इस कंपनी का। 2015 की मैं बात करता हूँ, 2015 में पूरे साल भर में दोस्तों इस कंपनी ने कितने का बिजनेस किया था? 45 करोड़ का, ठीक है। 2022 की अगर मैं बात करता हूं जो खत्म हो चुका है, उसमें तीन सौ सत्ताईस करोड़ का। और फाइनेंशियल ईयर 2023 जो चल रहा है इसके फर्स्ट हाफ तक लगभग कंपनी ने तीन सौ इक्यानवे करोड़ का सेल्स कर लिया है, ठीक है। उसके साथ ही अगर नेट प्रॉफिट की मैं बात करता हूं, यहाँ पर तो जीरो था, लेकिन आप देखिए यहाँ पर 18 करोड़ हो चुका है। कैसे बढ़ रहा है आपको दिख रहा है। फाइनेंशियल ईयर 2023 जो अभी चल रहा है, जिसका फर्स्ट हाफ खत्म हुआ है, वहाँ तक अभी कंपनी ने 24 करोड़ का मुनाफा कमा लिया है और अभी सेकेंड हाफ बचा है, मतलब 30-35 करोड़ के ऊपर ये दोस्तों फाइनेंशियल 2023 में कमाने वाली है। सेल्स की अगर मैं बात करता हूँ, सेल्स कंपनी का दोस्तों 41% की तेजी से बढ़ रहा है, 41% की, ठीक है। प्रॉफिट ग्रोथ जो है दोस्तों वो 517% की तेजी से बढ़ रहा है। कितने? 517% की तेजी से। शेयर होल्डिंग की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको दो ही जन दिखेंगे, प्रमोटर्स और पब्लिक। लेकिन प्रमोटर्स को देखिए दिसंबर 2017 से देखिए, वहाँ पर दिसंबर 2017 में कंपनी के प्रमोटर्स के पास 50% का स्टेक था, लेकिन अब कितना हो चुका है दोस्तों? 65% से ज़्यादा, 65% से ज़्यादा। हर क्यू में कंपनी एक अच्छी खासी खरीदारी कर रही है, ठीक है। पब्लिक के पास भी एक अच्छा खासा स्टेक हमें देखने को मिल रहा है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रमोटर्स खुद अपनी कंपनी के अंदर माल खरीदते जा रहे हैं, खरीदते जा रहे हैं, ठीक है। कंपनी के बिजनेस को अगर आगे बढ़ाना रहता है तो क्या रहता है कि ऑफर फॉर सेल लाते हैं, पैसे जुटाते हैं वहाँ से, ठीक है, शेयर को बेच के, और फिर कंपनी के बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रमोटर्स खुद अपने दोस्तों माल को खरीद रहे हैं, उल्टा कर रहे हैं। तो एक प्रकार से देखा जाए तो कितनी बढ़िया बात हमें ये देखने को मिल रही है इस कंपनी से रिलेटेड। कंपनी का नाम क्या है आप देखिए, कंपनी का नाम है शीतल कोल प्रोडक्ट लिमिटेड। अब नाम से पता चल रहा है कंपनी क्या-क्या काम करती है। देखिए कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है, ठीक है, तो बिजनेस में वो क्या-क्या मैन्युफैक्चर करती है, आइसक्रीम, ठीक है, जो ठंड के सीजन में कम बिकती है, गर्मी के सीजन में ज़्यादा बिकती है, ठीक है। मिल्क और मिल्क से बने हुए प्रोडक्ट जिनकी डिमांड कितनी है मार्केट में, और इनके रेट आप देख रहे हैं कैसे दिन पे दिन बढ़ रहे हैं। उसके साथ ही नमकीन, बेकरी और स्वीट प्रोडक्ट, ठीक है, बेकरी का जितना भी सामान रहता है और जो स्वीट प्रोडक्ट मतलब दोस्तों मीठे में जितने भी पकवान रहते हैं वो, तो आप देख सकते हैं कि कंपनी दोस्तों <clears throat> मतलब एक प्रकार से अगर देखा जाए तो फूड सेगमेंट में काम करती है। किसमें? फूड सेगमेंट में। और यही चीज़ दोस्तों आगे इस कंपनी को बहुत अच्छी तरीके से लेके जाएगा। अब जुबिलेंट फूड की बात कर लो, जुबिलेंट फूड दोस्तों बड़ी-बड़ी कंपनियों से टाई अप करके रखा है, जैसे कि डोमिनोज, डोमिनोज के बाद और भी बड़े-बड़े ब्रांड है। उसके कारण दोस्तों डोमिनोज क्या हो रहा है, एक अच्छा खासा सेल्स कर पा रहा है। अब ये कंपनी जब मार्केट में अपने खुद के प्रोडक्ट उतार रही है, और वो कंपनी खुद मार्केट में आके लिस्ट हो गई है, तो आप खुद समझ सकते हैं कि इसके अंदर आगे किस प्रकार से बिजनेस करने का परफॉर्मेंस होगा। ठीक है, तो यही चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि छोटी सी कंपनी है, हम छोटा सा रिस्क ले सकते हैं। ये नहीं है कि लाइए 10 लाख 1 लाख घुसेड़ दीजिए पूरा। आप आराम से दोस्तों 2 3 4 हज़ार रुपये ले सक, लगा सकते हैं, दस बीस पंद्रह, दस बीस पच्चीस क्वांटिटी खरीद सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। छोटी क्वांटिटी शुरुआत करिए, क्या मोमेंटम मिल रहा है इसको ट्रिक करते चलिए। इसके साथ ही इसी कैटेगरी में आप देखेंगे तो बहुत सारी कंपनी है। वरुण बेवरेजेस, ठीक है, जो सॉफ्ट ड्रिंक का काम करती है और इसका बिजनेस सीजनेबल हमें देखने को मिलता है। और इसी प्रकार से हिंदुस्तान फूड, एलटी फूड, ठीक है, बीकाजी फूड, बहुत सारे नाम यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। और उसी में शीतल कोल्ड प्रोडक्ट का भी नाम देखने को मिलता है। तो आप देख सकते हैं कि कंपैरिजन में भी ये कंपनी अभी बहुत छोटी है, लेकिन दोस्तों एक प्रकार से अगर देखा जाए ना तो परफॉर्मेंस ही जिस प्रकार से दे रही है वो हमें बहुत शानदार देखने को मिल रहा है। तो ज़रूर दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, इस कंपनी के अंदर अपना जो माल है जिस प्रकार से मैंने बताया उस प्रकार से खरीद के चल सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक अच्छी खासी तेज़ी हमें स्टॉक में देखने को मिली रही थी, लेकिन यहाँ से एक डीप आ चुका है अभी। अब ये डीप अगर दोस्तों मान लीजिए 500 तक आता है तो यहाँ पर वो सपोर्ट भी शायद ले सकता है। अगर वो सपोर्ट ले लेगा तो बढ़िया बात है, ठीक है। और सपोर्ट लेने के बाद ही अगर वो ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो ये अच्छा है कि दोस्तों यहाँ पर जिन्होंने ऊपर खरीद के रखा है उनको परेशानी नहीं होगी, और जो नीचे खरीदने की सोच रहे हैं, ठीक है। अब मैंने तो आपको 20-25 क्वांटिटी की खरीदने का बोला है, क्यों? क्योंकि हम इंस्टॉलमेंट में इसमें पैसा डालेंगे, ये नहीं है कि हम एक बार में पूरा पैसा डालेंगे। अगर इंस्टॉलमेंट में डालेंगे, ठीक है, मान लीजिए थोड़ा पैसा यहाँ पर डाल दिया, फिर ये ऊपर जाएगा वहाँ डाल दिया, फिर ये नीचे आ गया वहाँ डाल दिया। अगर ऐसे इंस्टॉलमेंट में डालेंगे ना, जब ही हमें इसकी क्वालिटी पता चलेगी, ठीक है, इसके रिटर्न देने का पैटर्न, पैटर्न पता चलेगा कि कैसा देखने को मिलता है। तो यही है दोस्तों कि छोटी कंपनी में इन्वेस्टमेंट ऐसा ही किया जाता है, तभी दोस्तों एक अच्छा रिटर्न पाया जाता है। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि और भी इसी प्रकार के बेहतरीन अपडेट मैं आप लोगों तक लाने वाला हूँ। तो थैंक यू दोस्तों।